आप वाल्दे हैं जी उमर की? जी आप अच्छा तो यहीं पे उमर के साथ रहती थी या आप अलग थी? कोड़ा पेड़ा बोलनी सी बोल लिया, जी किसे कार भी लिए तो यह कुछी बाव इन देता है। कि उरप देता है। कि अच्छा अच्छा कोई दुष्मनी किसे नाप पता ही बेड़ा बेटा? कर अपना चाहिक आपिजिजू टो अन्पी कुछिता तु है मुल्ट खिर्वाइजे आपनर बेटे जाना। प्रिपनो कॉछ पने टा ही नहीं कूँ किया जाननी की जुम मत्तजिए दा मेरे बेटेन लाई ट्जिक जह खाने है। देलनों कोच और रहा है सी? आगया है एभी ओंपर साब देथ होगी इन्हों ते खलें चीक मारी फिर मेन पता चल देया भी मेरे पुतर मैं आखा मेरे पुतर नुन टैक हो गया है मेरे बेटे नुन टैक हो गया है उस तो बाद फेर सिक ने फून नुकीते हैं दी बीवी ने भी सानु कि यूम दास की गा हो गई गड़िया और ले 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 गई है सानु अवर लग दे देवे है मेरा पुतर ने जिंदकी नाम बरबाद हुए मेरा पुतर ता थुदा जानदा तारे सामने लोग तरीफां प्या का रता है कि अवरत को जितनी हो सकता है इबरतनात सजा मिले क्योंकि उसकी जिस तरह की शवकल है मुझे देख कर खोफाता है जिसकी अपनी बीवी बच्चे इतने खूब सुरत हो चोटे चोटी सालिया थी उसकी उसकी आखों के सामने जवान हुई बैंग तब नहीं उसने कुछ किय कि अवरत के साथ कैसे कुछ बात तक नहीं वो करता था यही वज़ा थे कि तुम कोई लड़की होती कोई इंसान होती तो मैं कहती ठीक है मेरा मिया पिगल उसको तो देख कर इतनी खूफाती मैं तो यह भी मानने को तयार नहीं हो कि वो औरत है क्योंकि औरत एक माह होती है और शर्म के पड़े में होती है हाँ जी वो में पता नहीं क्या है मुझे तो बहुत खौफ आता है मेरे बच्चे को फ्लीस तो हफुस मिले मेरी फैमिली को मुझे अपना तो पता नहीं है क्योंकि मैंने तो अपने जिंदगी उसके नाम कर दी है बस वो मेरे लिए सब जाए जाए और इससे भी बुरी मौत उसको मिले जिस तरह उसने मेरे मिया की जान निका लिये क्योंकि मेरी मेरी बच्चियों किया और बद्वाए कब भी उसके लिए खतम नहीं होगी मेरी हकुमत से बार बार इलतिमास है कि इनको इनसाफ दिया जाए उस उस औरत को किफर किर्दार तक पहुंचा जाए उसको ज्यादर ज्यादर सब उसको कम से कम फासी सजा देनी चाहिए फासी होनी चाहिए और इनको इनसाफ मिलना चाहिए बस इस पर आमल किया जाए पाक तरा से बड़े-बड़े M.P.M.N.ो से मेरी यही गुजारिश है, वजीर आजम से सदर से सबसे ही गुजारिश है, कि इस बची को इस हमारी बहन को इनसाफ मिलना चाहिए, इसके शोर के गातिलों को काफिर किरदार तक पहुचाना चाहिए, बस मेरी यही आप से चाहिए, जो अड़िया जाए, क्योंकि वो उरत मेरे जो उसने काहा था मेरे मिलना के साथ, उसने उससे बढ़के करती, का आगे भी आने वाले वक्ति.. आपको डर है कि बच्ची के साथ और आपके साथ? भाद हो इस पिए उप्री मेरे के साथ कुछ ऐसा है ना करें प्ली समय आप अब्ले से अमारे थेशार न खेल बकुनात। तरह मुझे भी उत five की जात से बात मुझे ये जितने भी इनसान और किसी को इनसाने की सही नहीं है तब उनसाफ जरूर देंगे मुझे कुछ अस्वारत ने जो जूम guilty है, इतने नेक इनसां के साथ, oh हमार वटला कर जिकर करता था, बेवा के пох colji को बेहाता था चुप करके देता था, कहता था एक खासे तो दूसरा आथ को पता ना चले इतनी उसने लोगों को देता था, मेरे हाथों से दिलवाता था कि कोई इस तरह के उनको पैसे लगा दो, कि हमने, कोई नहीं, अल्ला ने हमें दिया किसी घरीब की हम मदद करें, कि बता नहीं, उसकी जात कितरी खुश होगी, तो प्लीस मेरी आथ, तुमाम सुनने वालों से यही अपील है, कि प्लीस, प्लीस, जो मेरे मिया को खा गई है, वो हमारे जात मेरी बच्चियों को कोई भी नुक्सान कर सकती है, प्लीस, हमें तहफुच चाहिए, और प्लीस हमारा साथ दें बेटी के लिए मजबूर का जाता है, क्या कहता था, बेटी का रिष्टा दे तो मुझे, नहीं, कहता था बेटी को तियार करोंगे तो मैं वाकर बोल दूँगा, तो यह है, और उस महले में मेराती थी, तो मुसे लिए है, मैं बहुत कोशिश की समझाने की, यहीं कि आपको अच्छा, बेटी के लिए मुझे ही नहीं छेड़ता था, उसी पर बात करेंगे, माहर कानून हमारे साथ मौजूद है, अस्तादरबास बड़ साब, स्लाम रीकिन बड़ साब, सर गेरत के नाम पे बेटी के साथ अफेर था, एक शफस का मा ने अपनी बेटी की वज़ए से उसका गला कार दिया, ठीक, उसको पतल कर दिया, उसके बाद अब क्या देखते हैं आपके, यहां पे भी को प्रेशर आएगा, या पिर देखा जाएगा कि फैमिली किस किसम के, या पिर इस किसम के वाकियात के इसराथ हमारी सोसाइटी पे क्या पढ़ते है, क्या कानून इ उसकी बेटी के साथ उसे वरगला के, उसे साधिश करके, उसको किसी तरह से जो है वो कन्मिंस करके ले के जा रहा है, जो गहर कनूनी एक अमल हैं, तो अगर उसको पता होता कि वो कनून का दरवाजा खटकटाएगी और उससे इसाब मिलेगा, तो यह कतल ना होता, लेकिन अनफोर्चुनेटी यही था, कि उसे पता दा कि वो बेबस है, का कोर्ट सीधर कोई काम, उस तरह से स्पीटी जेस्टिस सिस्टम नहीं है, पुलिस उसकी बात नी सुनेगी, कोई लंबी बात है, उसको माशरे के अंदर से भी कोई सपोर्ट ना मिली, तो अब उसने कोई केसिज केसिस में आपका इसी तरह से है, आप यह नहीं कह सकते, कुछ ऐसतर मामिलात हैं, जैसे टेर्रिजिजम के केसिजらई, जैसे डूसरे इसे हाड कोर करिमिनल्स होते हैं, जिनकी आदत होती है, के वो कराइम करें ही करें, लेकिं बही औरत है, इसकी लेकिन उससे पहले अगर वो चाहती तो क्या उसके पास दादरसी के लिए कितने मवाक्य थी वो किसी पुलिस स्टेशन पे जाती तो उसकी दादरसी क्या होती लोग पुलिस स्टेशन के बाइड खजूम लगे होते हैं पुलिस उसको या लोग एंफॉर्स्मेंट जनसी जो है या स्टेट उनको किस तरह से देखती है तो ये बड़ा इंपॉर्टन है अचा सर इसके इलावा बहुत से वाकियात ऐसे आते हैं जिसमें जियाती है उसके इलावा जिसमानी तशदुद है नौकरानियों पर तशदुद है इस किसम के बहुत से वाकियात आते हैं सोसाइटी में तो मौाशरे की एक बड़ी अहम जिम्मदारी है बहुत बड़ी सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी है लेकिन उसके बगएर यानि उसको साइट पे करते हुए हम लोग कानूनी जंग भी लड़ते तो उसमें भी मुदाई सुला कर लेते हैं हाँ ये बार ठीक है आपकी क्योंकि तो इसमें स्टेट क्यों नहीं मुदाई बना लोगों को ये लोग सिर्फ इस वज़ा से नहीं आप लिखते हैं कि साड़े उफेंसि जो है वो नोन कंपाउंडेबल हैं जो भी उफेंस होगा उसमें सुला की गुझाईश ही नहीं है फिर क्या होगा फिर मसला यह है कि इससे मामला खाल नहीं हो जाएगा आपने देखना यह है कि लोग अपनी मंच्शा से नहीं जाते हैं सुला की दरुब सिवल केसिस की अगर आप बात करें तो उसके अंदर लोग चार पांच छे साल बात दस साल बात लोग तंग आगे राजिनामा कर लेते हैं उसके अंदर तो गुजाइश होती है कि सुला आप कर ले लेकिन सिस्टम के ओपर कॉंफिदेंस नहीं है यह बात समझना पड़ेगी कि मजबूरी के तैद एक सुला करना एक लग बात है और कानून में लिखा होना लग बात है तो अगर आप करनून में सारे उफेंसिस को नोन कमपाउंटेबल बुला देंगे जिसके अंदर राजिनामे क्यों कुछ जाइश नहीं होगी तो फिर क्या होगा फिर भी लोग जो देखेंगे कि लोग उदर आके केंगे जी हमारे ये कातल ही नहीं हमारे ये इन्होंने की ही नहीं है राजिनामे को कोई दूसरी शकल दे दी जाएगी तो आपने लोगों को यह इत्माद देना है कि सिस्टम इतने स्ट्रोंग है कि उनको बरवक्त इंसा मिलेगा वो राजी नामा ना करें तो यह जरूरी है ठीक है, बहुत शक्रिया बड़ साथ